नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त aman bhagat और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपके पास एक Windows 11 वाला कंप्यूटर या लैपटॉप है, मतलब कि आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में Windows 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम है और आपका जो कंप्यूटर है वो पूरा स्लो होता है, मतलब कि हैंग होता है, लैग होता है, मतलब ऐसा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है अगर आपके साथ, क्योंकि बहुत सारे कंप्यूटर में या लैपटॉप में होता है कि भाई Windows 11 डालने के बाद या Windows 11 मान लो आपका पहले से भी आपके कंप्यूटर में है, तो होता क्या है कि मतलब पूरा स्लो होने लग जाता है, पूरा लैग होने लग जाता है, एकदम एक्सपीरियंस ही खराब हो जाता है, यूज़र एक्सपीरियंस एकदम खराब हो जाता है, एकदम भी चलाने का मन नहीं करता लैपटॉप या कंप्यूटर को, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्लो चलता है एंड लैग करता है, या कितने बार जो कि हैंग भी हो जाता है, ठीक है। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं इसी का सॉल्यूशन लेके आया हूँ। अगर आप मेरे बताए हुए स्टेप्स को फॉलो करते हो तो आपका जो Windows 11 का कंप्यूटर या लैपटॉप जो भी है उसका परफॉर्मेंस पहले से बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा और आपका जो कंप्यूटर या लैपटॉप है पहले से बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, बहुत अच्छा चलने लग जाएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीखते हैं कि आपको क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करना है अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में। अगर आपके पास Windows 11 का कंप्यूटर या लैपटॉप है तो उसमें आपको क्या-क्या स्टेप्स करना है ताकि आपका कंप्यूटर या लैपटॉप का जो स्पीड है पहले से बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाए और आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी का स्पीड देखने को मिले अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीखते हैं कि कैसे करके क्या-क्या करना है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं इधर जो कि है मेरे पास ये Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम वाला कंप्यूटर है और आपके सामने जो कि है मैं लाइव आपको पूरा स्टेप्स करके दिखाऊंगा कि कैसे करके आपको क्या-क्या करना है ताकि आपका जो कंप्यूटर है या लैपटॉप है अगर Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम पे है तो वो कैसे करके फास्ट हो जाए एंड जो आपका कंप्यूटर या लैपटॉप लैग करता है, स्लो होता है, हैंग होता है, जो भी होता है, वो सभी प्रॉब्लम से आपको आज़ादी मिल जाए, वो सभी से आपको छुटकारा मिल जाए, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका पास कंप्यूटर या लैपटॉप कुछ भी है, अगर Windows 11 है तो उसमें आपको क्या करना है, इधर जो आपको ये विंडोज़ का इधर स्टार्ट बटन देखने को मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करोगे उसके बाद जो कि आपको इधर सेटिंग्स देखने को मिलता है, आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। आप सेटिंग्स पे क्लिक करोगे तो ये सब ऑप्शंस आएगा। यहाँ पे आपको नीचे में देखना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी बोल के एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जनरल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको जनरल पे क्लिक करना है एंड जनरल के अंदर में ये सभी को आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। तो इधर देखो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये सभी को हम ऑफ कर देंगे। तो ये सभी को मैंने ऑफ कर दिया, ऐसे आपको ऑफ कर देना है। फिर से आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है एंड उसके बाद जो कि इधर जो स्पीच लिखा हुआ है, आप सेकंड जनरल के नीचे जो स्पीच है आपको उस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो ये ऑन है इसको भी ऑफ कर देना है, ठीक है। फिर से आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है एंड हम हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद देखो इधर जो ऐप परमिशंस दिखा रहा है इसमें लोकेशन, आपको लोकेशन पे क्लिक करना है एंड ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है तो ये पूरा ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो आपको लोकेशन भी ऑफ कर देना है। फिर से प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे एंड इधर नीचे आएंगे हम एंड यहाँ पे जो कैमरा है कैमरा पे भी क्लिक करके हम लोग ये फर्स्ट वाले ऑप्शन को ऑफ करेंगे तो ऑटोमेटिक सब ऑप्शन हमारा ऑफ हो जाएगा। पर अगर आपके आपके पास अगर कंप्यूटर या लैपटॉप है जिसमें आप कैमरा यूज़ कर रहे हो तो, तो ये ऑप्शन को ऑफ मत करना। मेरे कंप्यूटर में जैसे कि आप देख सकते हो मैंने कोई वेब कैम नहीं लगा रखा है और बाकी ये मेरा लैपटॉप नहीं है तो इसलिए जो कि मैंने कैमरा वाला ऑप्शन ऑफ कर दिया। पर अगर आप कैमरा यूज़ करते हो अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में तो आप इसको ऑफ मत करना, इसको ऑन ही रखना, ठीक है। तो इसको मैंने अभी ऑफ कर दिया क्योंकि मेरे पास कैमरा नहीं है इसमें लगा हुआ। एंड इसका जगह प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे फिर से क्लिक करेंगे एंड नीचे जाएंगे एंड उसके बाद माइक्रोफोन और वॉइस एक्टिवेशन ऐसे ही छोड़ देना है, इस पर कुछ नहीं करना है। नोटिफिकेशंस भी ऐसे ही छोड़ देना है। फिर उसके बाद आपको इधर अकाउंट इन्फो देखने को मिलता है, ठीक है। आपको अकाउंट इन्फो पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे ना ये भी ऑन छोड़ दो, इसमें भी कुछ मत करना छेड़छाड़। उसके बाद प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे फिर से आपको क्लिक करना है और नीचे जाना है। नीचे जाके इधर में देखो आपको देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट्स, आपको कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करना है एंड इसको ऑफ कर देना है, ठीक है। कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन ऑफ करना है। फिर से आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे जाना है, फिर नीचे जाना है एंड उसके बाद जो कि है इधर आपको फ़ोन कॉल्स देखने को मिलता है, आपको फ़ोन कॉल्स पे क्लिक करना है, इसको भी आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। एंड उसके बाद प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे फिर से जाना है, फिर नीचे जाना है <clears throat> एंड उसके बाद जो कि है कॉल हिस्ट्री देखने को मिलता है, आपको कॉल हिस्ट्री पे क्लिक करना है, इसको भी ऑफ कर देना है, ठीक है। एंड उसके बाद फिर से इधर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे जाना है, फिर से इधर नीचे स्क्रॉल करना है एंड उसके बाद जो कि है आपको देखो एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा रेडियोस, ठीक है। आपको रेडियोस पे भी क्लिक करना है एंड उसके बाद इसको भी ऑफ कर देना है। और बाकी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करके एक और ऑप्शन बच गया, उसको भी ऑफ कर देते हैं, जो कि हमारा रहता है ये वाला ईमेल वाला, ठीक है। ईमेल पे देखो मैं क्लिक किया एंड ये वाला ऑप्शन ऑफ करूँगा। पर अगर आप अपने कंप्यूटर में कोई ईमेल का ऐप यूज़ करते हैं, जैसे कि आपको पता है मेल बोल के एक ऐप रहता है आपके कंप्यूटर में, जिसमें आप अलग अलग जीमेल आईडी या दूसरा भी कोई मेल आईडी है तो उसको लॉगिन करके यूज़ करते हो। तो अगर आप इस तरीके से यूज़ कर रहे हो मेल आईडी में कोई भी मेल को लॉगिन करके, तो आप इसको ऑफ मत करना। पर अगर आप अपना मेल को अगर कोई ब्राउज़र में जाके ओपन करते हो, मान लो गूगल में, क्रोम में या माइक्रोसॉफ्ट एज में या दूसरे कोई ब्राउज़र में अगर मेल को लॉगिन करके यूज़ करते हो, तब जाके आप इसको ऑफ कर सकते हो। तो जैसे कि मैं मेल वाले ऐप से मेल मेल आईडी कभी भी अपना ओपन नहीं करता हूँ, मैं डायरेक्टली जो कि है कोई ब्राउज़र में सर्च करके मेल आईडी खोलता हूँ, तो इसलिए जो कि मैं इसे भी ऑफ कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इसको भी ऑफ कर देना है। ये सब करने के बाद इसको पूरा कट कर दो एंड उसका नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, इधर जो आपका स्टार्ट बटन है फिर से आपको इस पर क्लिक करना है एंड अब आपको यहाँ पे सर्च करना है। सर्च आप क्या लिख के करोगे, सर्च आपको लिखना है इधर एस वाई एस, उसके बाद लिखना है डी एम, ठीक है, S Y S D M लिखना है, ठीक है। उसके बाद डॉट, उसके बाद लिखना है C P L, S Y S D M dot C P L, आपको इतना लिखना है। तो आपको इधर में देखने को मिलेगा control panel item sys D M dot C P L, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर देना है। Sys D M dot C P L को आप ओपन करोगे तो कुछ इस टाइप का आएगा खुल के। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडवांस्ड, आपको एडवांस पे क्लिक करना है। एडवांस के अंदर में देखो ये जो परफॉर्मेंस वाला सेक्शन है, इधर में आपको सेटिंग्स नीचे में देखने को मिलता है, आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर देना एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस पे एंड उसके सिंपली ओके पे इधर क्लिक करना है पहले, ठीक है। एंड उसके बाद जो कि है आप फिर से एक आप सेटिंग पे क्लिक करना, इधर में आप देखोगे कि एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस आपका सिलेक्ट हो गया, तो फिर से हम ओके पे ही क्लिक कर देते हैं। तो ये सेटिंग तो हमारा हो गया। उसके बाद अब आपको एक लास्ट सेटिंग और करना है, इसको आप कट कर दो। एंड लास्ट सेटिंग आपको क्या करना है, फिर से आपको इधर जो कि स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। इस बार आपको करना है इधर सर्च टास्क मैनेजर, ठीक है। इस बार लिखना है टी ए एस के टास्क, उसके बाद लिखना है मैनेजर। देखो ऑटोमेटिक आ गया इधर में टास्क मैनेजर हमारा शो कर रहा है। तो टास्क मैनेजर के ऐप को ओपन कर देना है आप इसको ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से खुल के आ जाएगा। खुलने के बाद देखो इधर में जो कि है कुछ ऑप्शंस वगैरह है। इधर में देखो कुछ इस टाइप का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। इधर अगर आप इस पर क्लिक करोगे, इधर स्पीडोमीटर जैसा लोगो बना है, अगर आप इस पर माउस को ले जाकर रखोगे तो इधर दिखाएगा स्टार्टअप ऐप्स, ठीक है। आपको स्टार्टअप ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप इस पर क्लिक करोगे तो इधर में कुछ ऐप्स का लिस्ट आएगा। इधर में देख लेना कि आप कौन सा कौन सा ऐप को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हो, ठीक है। कोई ऐसा ऐप है अगर आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हो तो वो सबको आपको डिसेबल करना पड़ेगा। जैसे कि देखो इधर जो कि एक्स बॉक्स ऐप सर्विस दिखा रहा है, इसको मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं करता हूँ, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा एंड उसके बाद जो कि है इसे डिसेबल कर दूंगा ऐसे करके, ठीक है। इधर ऑलरेडी डिसेबल है, इसे इनेबल करने के लिए बोल रहा है तो इनेबल नहीं करूँगा, ऑलरेडी डिसेबल है तो छोड़ दो, डिसेबल ही सही है। और बाकी देखो इधर जो कि है एक दिखा रहा है C N Q M main, ठीक है, ये भी ऐप मैं यूज़ नहीं करता हूँ। तो देखो ये अभी हम लोग का दिखा रहा है स्टेटस इनेबल्ड और स्टार्टअप इंपैक्ट हाई, मतलब बहुत ज़्यादा हम लोग का जो कंप्यूटर का पावर है वो कंज्यूम कर रहा है। तभी देखो मैं इसको अभी ऑफ करूँगा। ऑफ करने के लिए क्या करूँगा, इस पर मैंने क्लिक किया एक बार, ठीक है, लेफ्ट क्लिक किया। लेफ्ट क्लिक करने के बाद ऊपर देखो डिसेबल का बटन आता है, आप डिसेबल पे सिंपली क्लिक कर देना। इधर मैंने डिसेबल पे क्लिक किया तो डिसेबल हो गया, ठीक है। इधर देखो डिसेबल लिखा भी गया। ऐसे कर करके देखो इधर जो जो इनेबल्ड दिखा रहा है वो अगर आपका कोई काम का ऐप नहीं है, ठीक है, तो आप इस पर क्लिक करके सिंपली इधर जो डिसेबल का बटन है उस पर क्लिक करके डिसेबल कर सकते हो, ठीक है। तो आप इतना से ऑप्शंस को मतलब कि कंप्लीट कर देना, जो जो मैंने आपको बताया सब सेटिंग्स आप अपने कंप्यूटर में कर देना। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो Windows 11 का कंप्यूटर लैपटॉप जो भी है वो पहले से बहुत अच्छा चलने लग जाएगा, बिल्कुल भी लैग नहीं करेगा, हैंग नहीं करेगा, बहुत ही स्मूथ परफॉर्मेंस देगा। तो इस तरीके से जो कि आप बहुत ही आसानी से अपने कंप्यूटर या लैपटॉप का स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।